hello dosto, mai satish और आप देख रहे हो everythingbysk YouTube channel. आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा alight motion का यूज करके प्रोफेशनल वे में फोटो का video कैसे बनाते हैं। जैसे जैसे म्यूजिक बजता हो वैसे वैसे फोटो भी बदलता रहे और साथ में उसमें एनिमेशन भी आता रहे, तो उस तरीके का आप काम कैसे कर सकते हो। तो पहले एग्जाम्पल के लिए मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूं, पहले आप ये देख लो।
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Video बनाने के लिए आपको ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है, सिंपल video को लास्ट तक देखना है और video अच्छी लगे तो video को लाइक करना है। ओके, सो मैं video की तरफ चलता हूं। तो सबसे पहले मैं अभी alight motion को ओपन कर रखा हूं। alight motion open करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। सबसे नीचे में यहाँ पे प्लस का आइकॉन है, उसके ऊपर आपको एक बार टच करना है। प्लस के आइकॉन पे आप जैसे ही टच करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। सबसे पहले मैं यहाँ पे प्रोजेक्ट का नाम जो भी देना चाहते हो आप दे सकते हो और रेशियो सेलेक्ट कर सकते हो। तो रेशियो सेलेक्ट आप कौन सा करोगे तो नाइन इंटू सिक्सटीन का रेशियो आप सेलेक्ट करोगे। अगर आप स्टेटस बना रहे हो या फिर रील्स बना रहे हो या फिर शॉर्ट्स बना रहे हो, नाइन इंटू सिक्सटीन का रेशियो आपको सेलेक्ट करना है। रेजुलेशन में आपको जितना रखना है उतना रख सकते हो, टेन एटी पिक्सल बहुत है। और यहाँ पे फ्रेम रेट में थर्टी एफ पी एस रख देना है और यहाँ से क्रिएट प्रोजेक्ट पे आपको एक बार टच करना है। तो क्रिएट प्रोजेक्ट पे आप जैसे ही टच करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। अब यहाँ पे सबसे पहले किसी एक फोटो के साथ आपको वो सारे इफेक्ट और वो सारे एनिमेशंस करना होगा जो सारे फोटो के साथ आप करना चाहते हो। तो सबसे पहले एक फोटो के साथ करना होगा, फिर आपको दोबारा से उतना मेहनत करने की जरूरत नहीं होगा, सिंपल वन क्लिक में वो सारा काम हो जाएगा आपका। तो सबसे पहले यहाँ पे देखोगे तो प्लस का आइकॉन सबसे नीचे में दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर आपको एक बार टच करना है। यहाँ पे टच करोगे तो ऐसा आपको दिखाई देगा। यहाँ पे आपको मीडिया वाले सेक्शन में जाना है। यहाँ पे मीडिया में जाओगे तो आपके फोन में जितने सारे photo video होगा सबको डिटेक्ट करके ला के रख देगा। अब आपको सिंपल किसी एक फोटो को यहाँ पे ऐड कर लेना है। तो मैंने इस फोटो को ऐड कर लिया। फोटो पे ऐड करने के बाद में यहाँ पे देखोगे तो एक्स्ट्रा पार्ट ऊपर की तरफ है और नीचे की तरफ भी एक्स्ट्रा पार्ट है और फोटो का जो शेप्स है वो बहुत कम है। तो इसको फिल करने के लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे देखो थ्री डॉट लिखा हुआ है, इसके ऊपर मैं टच करूंगा और फिल कंपोजिशन एरिया के ऊपर आपको एक बार टच करना है। फिल कंपोजिशन पे जैसे ही टच करोगे तो आपका बैकग्राउंड में आपका फोटो एडजस्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे देखोगे तो ये फोटो अगर मैं प्ले करता हूं तो ये video फॉर्म में हो चुका है, मात्र दो सेकंड का है, लेकिन इसमें कोई भी इफेक्ट और एनिमेशन नहीं है। तो इफेक्ट और एनिमेशन बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, इस फोटो के ऊपर आपको टच करना है और जैसे ही टच करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा।
और मैं आपको एक चीज़ पहले बता दे रहा हूँ, अगर आप alight motion के बारे में नहीं जानते हो और एडवांस में सीखना चाहते हो, बहुत सारी चीज़ें इसमें सीखना चाहते हो, तो इसके लिए मैं प्रॉपर वे में video बनाया हूँ, फुल ट्यूटोरियल है, आप जा करके चेकआउट करना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दे रहा हूँ या फिर एंड स्क्रीन पे भी दे दूंगा। मैं आपको बता दूं वो video एक घंटा बावन मिनट की है, लेकिन अगर आप उस video को पूरा फुल्ली वॉच करते हो तो भाई कसम से कह रहा हूं आप वैसा alight motion चला सकते हो जैसा कि आप अभी तक एक्सपेक्ट नहीं किए हो। बस दो घंटे की video है, जाकर के जरूर से चेकआउट करना, बहुत मजेदार video है, सारी चीज एकदम डिटेल में मैंने कवर किया है। अब इस video के ऊपर टच करने के बाद में यहाँ पे देखोगे बहुत सारे टूल नजर आ रहा है। सबसे नीचे में यहाँ पे देखोगे effect वाला टूल है, इसके ऊपर आपको एक बार टच करना है और जैसे ही टच करोगे तो यहाँ पे एड effect का एक बटन दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर आपको एक बार टच करना है। अब जैसे ही एड effect पे टच करोगे तो आपके alight motion में जितने सारे effect है सबको यहाँ पे ला के रख देगा। अगर आपको कोई effect ऐसा है जिसको नाम से आप जानते हो और वैसे आप नहीं जानते हो तो यहाँ पे सर्च बार में ऊपर से सर्च भी कर सकते हो। ओके, सो यहाँ पे मैं effect use करूंगा। सबसे पहले ये वाला जो ऊपर में है डायरेक्शनल ब्लर, अगर आप ब्लर वाले सेक्शन में आते हो यहाँ पे तो यहाँ से भी आप ढूंढ सकते हो। ये वाला देखो डायरेक्शनल ब्लर, और वैसे यहाँ पे ऊपर में ही दिया हुआ है, तो इसके ऊपर आप एक बार जस्ट टच करो। जैसे ही टच करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे स्टैंडर्ड सेटिंग बना के दिया हुआ है alight motion की तरफ से। यहाँ पे प्लस के आइकॉन पे एक बार आपको टच करना है। जैसे ही टच करोगे तो अब देखो आपके फोटो पे ये effect अप्लाई हो चुका है, लेकिन इस effect में एनिमेशन नहीं है, आपको एनिमेशन करना पड़ेगा। तो एनिमेशन करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, देखो यहाँ पे मैं क्या चाहता हूँ, फर्स्ट फ्रेम पे ऐसे ही दिखे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको यहाँ पे डायमंड शेप जो दिख रहा है इसके ऊपर एक बार आपको टच करना है। यहाँ पे टच कर दोगे तो ये फर्स्ट फ्रेम पे ऐसे ही दिखेगा, पूरे video में भी ऐसे ही दिखेगा। अब मैं चाहता हूँ थोड़ी दूर प्ले होने के बाद, यहाँ तक प्ले होने के बाद इसका जो वैल्यू है वो कम हो जाए। अब देखो ये कुछ ऐसा दिखेगा। अब देखो अगर मैं video प्ले करता हूं तो ये कुछ ऐसा दिखेगा, ये देख सकते हो आप, ये एक तरीके का effect बन गया है, है ना। अब ऐसी मैं चाहता हूं लास्ट में भी जब एंडिंग पॉइंट आए तो ऐसी effect ये बन के और गायब हो जाए, आउट हो जाए। तो इसके लिए मैं फिर से एक बार लास्ट में चला जाऊंगा। देखो फोटो का जो टाइमिंग है उसके लास्ट में मैं आ गया हूँ और यहाँ से मैं इस डॉट पे टच कर दूंगा। यहाँ पे जैसे ही टच करूंगा तो यहाँ पे भी आपको वो डॉट नजर आएगा। अब मैं क्या करूंगा, सबसे एंडिंग पॉइंट पे जाऊंगा और इसको इस तरीके से बढ़ा दूंगा। अब आप क्या देखोगे, एक video में एक फोटो में ऐसा effect बनके तैयार हो चुका है। पहले कुछ भी नहीं था, अब ऐसा effect बन गया है। अब मैं चाहता हूं एक और effect use करूं, तो एक और effect के लिए मैं फोटो के ऊपर जाऊंगा, effect के ऊपर जाऊंगा और एड effect के ऊपर टच कर दूंगा। अब यहाँ पे बहुत सारे वैसे effect हैं, तो मैं यहाँ पे एक और effect use करूंगा, मूव एंड ट्रांसफॉर्म के ऊपर मैं यहाँ पे जाऊंगा और यहाँ से मैं ले लेता हूँ ये, ये देखो ट्रांसफॉर्म वाला है ना, रोस्टर ट्रांसफॉर्म। अब यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग पे मैं टच कर दूंगा। स्टैंडर्ड सेटिंग का मतलब है ये alight motion की तरफ से आया हुआ है और इसका जो वैल्यू होगा वो स्टैंडर्ड रहेगा। ये देखो कुछ इस तरीके से। अब ये क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। मैं चाहता हूँ जब video इतना दूर प्ले हो जाए, मतलब फोटो इतना दूर तक प्ले हो जाए तो थोड़े से जूम हो जाए। तो यहाँ पे जो मैंने अभी लिया है effect, उस effect के ऊपर मैं टच करूंगा। यहाँ पे देखो, और मैं चाहता हूँ एक डॉट लगे यहाँ पे।
ओके, डॉट मैंने लगा दिया video के ऊपर, ठीक है, स्केल के ऊपर जा करके, ठीक है, स्केल के ऊपर। अब मैं थोड़ी दूर क्या करूंगा, video को आगे बढ़ाऊंगा और मैं इसका जो साइज है थोड़े से बढ़ा दूंगा इस तरीके से। अब ये क्या करेगा, हर फोटो के साथ, हर video के साथ जिस जिस में अप्लाई करूंगा, ये देखो कुछ इस तरीके से, ये देखो कुछ इस तरीके से। अगर आप लास्ट में कम करना चाह रहे हो, जूम आउट करना चाह रहे हो, तो फिर से आप क्या करोगे, इस फोटो के ऊपर टच करना है, इफेक्ट में जाना है और यहाँ से देखो रोस्टर ट्रांसफॉर्म पे, और उसके बाद लास्ट में जाना है यहाँ तक, ठीक है। और इसका वैल्यू अगर कम करना चाहते हो तो ऐसे करके कम कर दो, ऑटोमेटिक यहाँ पे की लग जाएगा, आपको लगाने की जरूरत नहीं होगा, ठीक है। अब मैं अगर इसको प्ले करता हूँ तो आपको क्या दिखाई देगा, ये देखो, है ना। तो ये एक तरीके का इफेक्ट बन गया, ठीक है। अब मैं चाहता हूं सेम इफेक्ट दूसरे फोटो के साथ भी मैं करूं, तो वो आपको सिम, सिंपल वन क्लिक में कर लोगे आप। कैसे, तो इस फोटो के ऊपर जाओगे और यहाँ पे इफेक्ट वाला बटन है, इसके ऊपर आप जाओगे और यहाँ पे देखो dot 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 three dot दिख रहा है यहाँ पे, इसके ऊपर जाना है और copy effect पे आपको टच करना है। copy effect करने के बाद में आप लास्ट में जाना है और यहाँ पे देखो प्लस का आइकॉन है, इसके ऊपर आपको एक बार टच करना है, मीडिया में जाना है और किसी एक फोटो को आपको लेके आना है, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए मुझे ये वाला फोटो चाहिए, ठीक है। इस फोटो के ऊपर मैंने टच किया। अब देखो इस फोटो के ऊपर जैसे ही टच करोगे तो ये फिल नहीं है, तो आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे सबसे ऊपर में टच करना है और यहाँ पे देखो फिल कंपोजिशन एरिया कर देना है। अब आपको क्या करना है, देखो ऐसे अगर आप video प्ले करते हो तो आपको क्या दिखेगा, कुछ ऐसा नॉर्मल है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इस फोटो के ऊपर टच करना है, इफेक्ट वाले बटन पे टच करना है और यहाँ पे फिर से थ्री डॉट पे यहाँ पे टच करना है। पहले लिखा था copy effect, अब है पेस्ट इफेक्ट, तो पेस्ट इफेक्ट के ऊपर आप टच कर दो। अब अगर प्ले करते हो तो देखो दोनों फोटो के साथ एनिमेशन क्रिएट हो चुका है, ये देखो कुछ इस तरीके से है ना, काफी अट्रैक्टिव है ना, ठीक है। अब दूसरा तरीका क्या है वो आप देखो। अब इसके ऊपर आपको नॉर्मल टच करना है और यहाँ पे जो बटन दिख रहा है इसके ऊपर एक बार आपको टच करना है। यहाँ पे इसके ऊपर जैसे ही टच करोगे तो आपके सामने ऐसा कुछ दिखाई देगा। यहाँ पे सेव प्रीसेट के बटन दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर आपको एक बार टच करना है। अब इसके ऊपर जैसे ही टच करोगे तो ये जो प्रीसेट है वो सेव हो चुका है आपके यहाँ पे, ये देखो इस जगह पे। और इसके ऊपर आप जैसे ही टच करोगे तो जितने सारे आपने प्रीसेट सेव करा है वो सारे के सारे यहाँ पे दिखाई देगा। तो हमने ये वाला प्रीसेट सेव किया है तो ये सबसे ऊपर में आपको दिखाई दे रहा है। अब आपको करना है beat mark का यूज, अपने म्यूजिक के अकॉर्डिंग फोटो को एडजस्ट करना है और फिर उसमें ये सारी इफेक्ट ऐड करना है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे प्लस का आइकॉन जो शो हो रहा है इसके ऊपर आपको एक बार टच करना है। और यहाँ पे टच करने के बाद में पहले हम लोग जा रहे थे मीडिया में, अब जाना है ऑडियो में। ऑडियो में जाने के बाद में जिस भी जगह पे आपका ऑडियो है उस ऑडियो को आपको ले लेना है, ठीक है। तो मैं पहले प्ले करके चेक कर ले रहा हूं। ओके, तो यही वाला हमारा ऑडियो है, इसके ऊपर प्लस का आइकॉन दिख रहा है, इसके ऊपर आपको एक बार टच करना है। जैसे ही टच करोगे तो ये ऑडियो आपको यहाँ पे नजर आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, देखो अभी अगर दूसरी जगह पे टच कर रहे हो तो आपका जो फोटो है वो नीचे है और आपका ऑडियो ऊपर है, ठीक है। अगर आप ऑडियो के ऊपर टच कर दे रहे हो तो कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा। अब आपको देखो ऑडियो के ग्राफ में आपको वेव फॉर्म दिख रहा होगा, ठीक है।
ऑडियो के ग्राफ में ये देखो कुछ इस तरीके से वेव फॉर्म दिख रहा है। तो जहां जहां भी उभरा हुआ है वहां पे रोकना है और यहाँ पे देखो टाइमिंग के ऊपर ये जो 3.07 है ऐसे करके इसके ऊपर एक बार आपको टच करना है। जैसे ही टच करोगे ये रेड लाइन आपको नीचे से ऊपर तक दिखाई देगा। ये एक मार्किंग लग गया और इस मार्किंग की मदद से आप अपने फोटो को एडजस्ट कर सकते हो। अब मैं चाहता हूँ यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी उभरा हुआ है, मैं यहाँ पे जाऊंगा और यहाँ पे देखो 4 पॉइंट पे आ गया। फिर से मैं टाइमिंग के ऊपर एक बार टच कर दूंगा। अब जैसे ही टच करूंगा तो फिर से ये beat mark यहाँ पे भी लग गया। अब ये देखो आपके इस तरफ नहीं लगा हुआ है किसी भी जगह पे, यहाँ पे देखोगे गौर से तो किसी भी जगह पे रेड कलर का मार्क नहीं लगा है, लेकिन इस तरफ दो जगह पे लग गया है क्योंकि हमने अभी लगाया है। अब मैं चाहूंगा तीसरे जगह के लिए, तो यहाँ पे मैं जाऊंगा और फिर से यहाँ पे टच कर दूंगा। इसी तरीके से आप beat mark का इस तरीके से मार्किंग कर सकते हो। अब देखो मैं यहाँ पे डायरेक्ट जाऊंगा, जहां जहां भी ये ग्राफ ऊपर की तरफ हो ऑडियो फॉर्म में, ठीक है, वहीं पे आपको टच करना है। दूसरे जगह पे टच करोगे तो फिर खराब हो जाएगा, ठीक है। जिस जिस जगह पे बीट होगा वहां वहां ये उभरा वाला होगा, ठीक है। इस तरीके से जहां भी आपको ये उभरा हुआ लाइन दिखे, मतलब ग्राफ दिखे, वहां पे आपको इस तरीके से मार्किंग कर देना है। और मार्किंग को क्या कहते हैं, beat mark, ठीक है। मतलब बीट को पकड़ने के लिए एक मार्किंग किया गया है। और म्यूजिक में बीट तो होता ही होता है। अगर आप बॉलीवुड गाना सुन रहे हो या फिर हॉलीवुड सुन रहे हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, सारे गाने में बीट होता है, ठीक है। अब देखो आपको क्या करना है, ये हमारे पास दो बीट है, ठीक है, यहां से यहां तक का, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, इस दोनों बीट के बीच में एक फोटो को एडजस्ट करूंगा। तो यहां से यहां तक का फोटो हमें एक ऐड करना है। तो ये पहला जो फोटो है मैं यहां तक लेके आऊंगा, ठीक है। यहां तक लाने के बाद में ये देखो कुछ इस तरीके से, और यहाँ पे इस फोटो के ऊपर टच करना है और ये जो पहला टूल है इस तरफ का पार्ट डिलीट कर देगा ये, ठीक है। ये जो लाइन दिख रहा है व्हाइट कलर का प्ले हेड, वो इस तरफ का पार्ट को डिलीट कर देगा इस टूल पे अगर आप टच करते हो तो। तो इसके ऊपर जस्ट टच कर दो। आप देखो इस दोनों बीट के बीच में हमारा एक फोटो एडजस्ट हो चुका है। इसी तरीके से आपको क्या करना है, यहाँ पे मैं लेके आऊंगा दूसरा फोटो को और दूसरा फोटो के दूसरे beat mark के बीच में ऐसे करके से यहाँ पे ऐड कर दूंगा। ये देखो कुछ इस तरीके से। अगर आप डायरेक्ट जंप करना चाहते हो ना तो इसके लिए भी एक तरीका है। पहले एक चीज और मैं दिखा दे रहा हूं, ये देखो कुछ इस तरीके से। अगर डायरेक्ट यहाँ पे आना चाह रहे हो तो इसके ऊपर एक बार जस्ट टच करो, जहां जहां beat mark है वहां पे आप टच करोगे आ जाओगे। अब आपको क्या करना है, देखो आगे यहाँ पे फोटो ऐड करना है, फिर से प्लस के आइकॉन पे आप जाओगे और यहाँ से मीडिया पे जाओगे। मीडिया पे जाने के बाद में जो भी फोटो आपको चाहिए वो फोटो ले लोगे। यहाँ से थ्री डॉट पे टच करके फिल कंपोजिशन एरिया कर देना, ओके। और ये फिल कंपोजिशन एरिया होने के बाद में यहाँ पे प्रीसेट का जो बटन दिखाई दे रहा है उसके ऊपर आपको टच करना है और यहाँ से जो अभी आपने effect बनाया है वो यहाँ से अप्लाई कर देना है और ये effect इसमें अप्लाई हो चुका है। इस तरह से आपको क्या करना है, ये सेट कर देना है। अब मैं क्या करूंगा, आगे वाले beat mark पे ऐसे करके जाऊंगा और यहाँ पे ऐसे टच कर दूंगा। beat mark पे नॉर्मल आपको टच कर देना है।
अब यहाँ पे इसके ऊपर टच करो और एक्स्ट्रा पार्ट डिलीट कर दो। अब मैं दूसरा फोटो लाने के लिए यहीं पे रहने दूंगा प्ले हेड को और यहाँ पे प्लस के आइकॉन पे मैं टच कर दूंगा और फिर से मीडिया में जाऊंगा और कोई तीसरा फोटो ले लूंगा। जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ वो शायद आप समझ रहे हो, ठीक है। और मैं क्या करूंगा, यहाँ पे देखो फिल कंपोजिशन एरिया पहले से है। अब मैं क्या करूंगा, यहाँ से लेकर के दो सेकंड से लेकर के और यहाँ तक हमें फोटो चाहिए और इस तरफ का पार्ट नहीं चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, ये जो beat mark आपको दिख रहा है इसके ऊपर एक बार आपको टच करना है। इसके ऊपर जैसे ही टच करोगे तो ऑटोमेटिक आपको यहाँ पे ये प्ले हेड ला के रख देगा। अब आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको टच कर देना है। अब ये जो है ये कुछ इस तरीके से beat mark का यूज करके हुए, ये देखो कुछ इस तरीके से। ओके, तो इस तरीके से आप इसमें सारे जितने सारे beat mark लगाओगे उस सारे beat mark में आपको अपने फोटो को ऐड करना है और फिर उसमें effect ऐड करना है। आपको समझ में नहीं आ रहा है तो प्लीज़ उस video को जरूर से देखना, आपको सारा चीज़ एकदम डिटेल में समझ में आएगा। नॉर्मल इसको सेव करने के लिए यहाँ पे बटन दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर आपको टच करना है और यहाँ से आप क्या करोगे, video के फॉर्म में जाओगे और जो भी रेजुलेशन रखना चाहते हो रख के और एक्सपोर्ट पे आपको एक बार टच कर देना है। यहाँ पे टच करोगे आपका कुछ सेकंड का टाइम लेगा और फिर आपके फोन में ये video एक्सपोर्ट हो जाएगी, ठीक है। उम्मीद करता हूँ video अच्छी लगी हो। video अच्छी लगी हो तो video को लाइक कर देना और कुछ भी पूछना चाहोगे तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो इस video में इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, साथ में अपनी फैमिली मेंबर का ख्याल रखना। Bye bye and take care.